मस्कार आप देखें टीवी बनेरिया नियूच में हूँ आपके साथ बेव शंकर आज टीवी बनेरिया नियूच की टीम ने पंजाब के जरंधर में येपी चौक से लेकार लड़ू वाल टोल प्लाजा का निरच्छन किया और ये देखा कि जिस समस्याओं के चलते ये पीपोल का निर्माड किया गया था जिसको दो दूदिन पने जंता को समर्पित किया गया उसको कुछ तम्यों के चलते बन कर दिया गया जाल अंदर में टीवी वान इंडियान न्यूस की टीम ने पीपी चौक से लेकर लडवाल टोल प्लाजा तक का निरिक्षड किया जिसमें हमारे टीम ने देखा कि जिस पीपी पुल को दो दिन पहले जंता को समर्पित किया था उसकी जिस तरफ से ज़ादा जुरत थी उसको क समस्या की कारण पुल का निर्मार किया वह समस्या अभी वैसी की वैसी हैवें जब हमारी टीम唇 पीपी से निकल कर रामामंडी चौक गई तो वहां पर भी खामिया मिली रामा मंडी का पुल भी 12 साल से रुका हुआ है हमारी टीम ने आगे जाकर देखा तो टीम राश्टी राजमार्ग पर बहुत कमिया नजर आई साथी सड़क की दोनों और जो बैरिकेट्स लगे हैं उनको कई जगों से काट कर लोगों ने रास्ते बनाए जो की हाथसों का कारट बन रहे हैं वहीं हमारी टीम ने देखा कि राजमार्ग और सड़क के साथ जो पारिश का पानी नि देखिए कैसे बसें सड़क पर ही रुक करके सवारियां उठा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं कि कैसे जाम किस्तिती है देखिए यहां पर जगा जगा अब रोदक जो लगाए गया है उनमें से लोग निकल निकल के जा रहे हैं अपनी जान को जोकर में डालकर हो ही गया है यह देखिए एक्सिएंट हो गया यहां पर आप देख सकते हैं माता को एक्सिएंट हो गया बाइक ने टक्र मार दिया इनको यह देखिए आप हम आपको वाड़ा के बस्टेंड का हाल दिखा रहे हैं जो पंजाब में जलंदर के पास है आप देख सकते हैं यह को भी कोई नहीं बता रहे हैं किंसरफ करने के वास्ते यहां पर नहीं है कोई रिजमेंट नहीं कोई कोई सड़्क करनी हो तो कैसे करें कोई यह देखिए जो मुलाजिम खड़ा हूँ वो बसों को कंट्रॉल कर रहा है बसों को साइड में निकाल रहा है अप और देख सकते हैं यह देखिए लोग कैसे खड़े हुए अपनी जान को जोखी में डाल कर सड़क रोज करेंगे यह हमारे पंजाब के हाईवे नमबर नेशनल हाईवे नमबर वन का हाल है हम आपको दिखा रहे हैं देखिए कैसे जगा जगा अब्रोदक हैं मगर कि अब्रोदक लगे हुए उनके जो पत्र पतर सड़के उपर ही फैके हुए हैं और लोग आप अपनी जान जोकी में डालके सड़क करते हैं यहां से और यहां पर मुक्या करन यह भी होसकता है कि देखिए आप रिक्ष्या वाले सड़क के बीच में पैठे हुए है रिक्ष्या लेकर के और जो आटो वाले हैं वह भी जहीं पर है कि सड़क के उपर यो अपनी फड़ियां लगा के बैठे हुए है आप देख सकते हैं फ्रूट की रेडियां भी जो है हाइवे के एकदम लगी हुए है है हाइज का में उसके ऊपर आप लेक्त सकते हैं कि फ्रूट की रेडिया लगे उएus की रेडिया लगी हुए है को और आटों यहीं पर खड़े हुए हैं आप देखे कैसे जहाँ पर कितना ट्राकीक का हम लोड है आप देख सकते हैं इस समीhst मेne इंब fils हमारी टीम ने उनसे बात की तो पता चला कि इस कंपणी को अभी 10 मार्च को ठेका मिला है मगर 20 दिन में कंपणी 10 किलोमेटर की भी सफाई नहीं हुई तो आज 30 तरीक हो गई है 20 दिन में क्या मट्टी नहीं ठाई गई किलो में स्ष्पाई लगे तो आपको अब बताइए भाज अब डिया जलंदर तक किदरेंसिन में सपाई एक मेना और लग जाएगा आपको हम दर ईतार्फ के पास है można नमर आ देंस नेटिक टैपने पर फपाई हो रही है मगद जलंदर से ले कर हमने जहां तक देखा है कि कहीं सपवाई नहीं हो रही इती है हो रही यहां पर तो हमने गोलाया में देखा भटी है हमने आपको दिखाए थे कितने धेर लगे हुए थे और आप देख सकते हैं यहां पर टाली भी खड़ी हुई है इनकी जो कि इस गंदगी को उठाएगी हम शाम को यही इसी रोड से दोबारा धिर गुजरेंगे और देखेंगे कि यहां पर कितनी सफाई है आपको हम नैशनल बनाने शुरू कर दी हमारी टीम ने देखा कि जगा जगा रोड तूटा हुआ है और इस राजमार को बनाने के लिए जो पेड काटे गए थे उनकी जगा पर एक भी पेड नहीं लगाया गया जबके इस रोड पर टोल प्लाजा है वो भारत के सबसे महेंगे टोल प्लाजा इस एरिया की में समस्या थी और लोगों की बहुत ज्यादा मांग थी इस मांग को पूरे करते हुए इस प्लाजाटन करने के चंद मिंटों के बाद ही इसको पंद एक साइट से पंद करना पड़ गया कारण जिस रोड के ऊपर इस टैम हम खड़े हैं यह रास्ता नुदिह सब्सक्राइब करने के लिए और इसको चलू किया गया इसकी समस्या अभी वैसी की वैसी ही बनी हुई है यह व्लाई उपर के नीचे जो सड़क है इसके उपर अभी आप देख सकते हैं कि कैसे जाम लगा हुआ है और यह जाम सारा जिन ऐसे बना रहता है इसके उपर बहुत ज्यादा वी आईपी जोग और कारूबारी लोग हर टाइम निकलते हैं बार उनको बहुत ज्यादा समस्या आ रही है क्योंकि यह रास्ता आगे अमरे सार पढ़ानपोर्ट की तरव जाता है जहां पर हमारे देश के एरपोर्स हैं और लोगों ने अपने काम दंदेगे लिए जब आपार के लिए कई वार फ्लाइट भी पकड सब्सक्राइब के लोगों के पास पहुंच चुके हैं आप देखिए जो वाटर ड्रेंज यहां पर बनाई गई है नेशनल आइवी के और से आप देख सकते हैं कितनी टूटी हुए और क्या उसका अंदर से हाल है क्या पानी उठा सकती है अगर बरसात आ जाए इसकी निका लोगों ने रास्ते में मट्री डाल डालके अवैद रास्ते बनाये हुए निकलने के लिए गाडियां उपर नीचे आ रही है इसमें से और इसकी अगर ज्यादा पानी आ जाए तो मेरे को नहीं लगता कि बरसाती ड्रेन उसको उठा सकते हैं आप देख सकते हैं हम नैशनल टूटे हुए आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ भी नहीं है अगर यहां से कोई भी आसानी से आरपार आ जा सकता है और आप देख सकते हैं सड़क के बीचों बीच जो डिवाइडर होती है कि जो सटक आप लगा होती है उसके भी कोई अव्रोदक नहीं है तांकि कोई सड जान का खत्रा बना रहता हो कि मेरे ख्याल जहां पर इस समय हम फगवाड़ा निकल गोराया के पासर पहुंच चुके हैं आप देखिए जहां पर जो सफाई की गई हुई है रोड की हाइवे की जो सफाई की गई हुई है उसकी मट्टी जो है और सडक के उपर ही पड़ी इस सीवरेज ड्रेन में जाए तो साथ में बना हुआ मगर उसकी भी हालत दैनी है मैं आपको दिखा रहा हूं देखिए जो सीवरेज जाब परसाथ का पानी निकलने के लिए ने नेशनल हाईवे ने चैंबर डाला हुआ साथ में इसको बाटर ड्रेन भी बोलते हैं इसकी सब्सक्राइब आ दो हमिए है कि आप देख सकते कैसा मति के देर लगे हुए है इस सब्सक्राइब कhow सीवरेज तकी जानदरेहक दिया हों conve dictionary ए दर्य के Noel वाकार करा की सब्सक्राइब है यह नीतार नीजिए एक चैसे डियर कि सब्सक्राइब कर दोंदी होते हैं यहां पर यह हम नेशनल राइब नबर बन पर हैं इस समय जो लुद्याना को सड़क जाती है और गुराया के पास पहुंचने वाले हैं यह जो हालत हम आपको दिखा रहे हैं न यह अकाश बानी के पास की है अकाश बानी जो रेड़ूए है वहां पर हैं हम इस समय देखिए आप वो हम प्राई की गई थी ते प्राली में डाल के क्यों नहीं ले गए यह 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 बिया हम बता करने की कोशिश करेंगे अगर टीवी बान इंडियान न्यूज के लिए गुर्दीप सिंग की रिपोर्ट जालंदर पंजाब आ